समस्कार साथियों डॉक्टर उमंखन्ना हमियोपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे उस समस्या है कि तो मैं समझता हूँ हर चोथी पाच्वी ग्रहनी को ये किसी भी व्यक्ति को मौजूद है समस्या है केलकेनियल इस पर की समस्या है आपकी एड़ी के निशले हिसे में तलवे में पैर के तलवे में दर्द की यहां समस्या आज बहुत आम हो गई है हम लोग का जीवन दौड़ते बीटता है पूरा दिन दौड़ते भी इता है और आधी रात दौड़ते भी इता है तो इतना वक्त जो हम अपने इस पैर की निशली हड़ी जिसको कलकेनियम बोन कहते हैं उससे इतना जादा काम ले रहें कि वहाँ भी जवाब दे जाती है फिर हम लोग क्या करते हैं? हम लोग ढूनते हैं चपल चपल तीन हजार की हो, चार हजार की हो, पाच हजार की हो डॉक्टर सोल की चपल की तलास में निकलते हैं जो की तमाम कम निया बनाती है क्योंकि आप किसी के पास भी जाते हैं डॉक्टर पास वो यही कहता है कि आप मुलाइम चप्पल पहनिए उससे आपको आराम मिलेगा लेकिन यहाँ पर सवाल है साथियो निदान का आराम तो मिलेगा मुलाइम चप्पल से लेकिन निदान कैसे मिलेगा निदान बिलेगा उस नुफ्सके से जो हम आपको अभी बताने जा रहे हैं होता क्या साथ यह छोटी सी बात है आपको तुरंट बता सकते हैं लेकिन इसी भाने आपसे थोड़ी देर बात्चीत हो जाती है और मैं चाहता हूँ कि विशय की महता को समझते हुए विशय की महता को समझते हुए बात रखी जाए तो बात में गंबीर्ता आ जाती है नहीं तो क्या है आप भी जानते हैं हिंदुस्तान में अभी अगर एक छोटी सी बात आपको बताएं आप कहीं जादू देखने जाईए आप जादू देखने गए जादू गर ने जो है एक टोपी में कबूतर डाला और जब उसका टोपी को गुमाया तो उसमें से फोल निकल आए आपने क्या करी आपने ताली बजाना शुरू कर दिया आप बहुत कुछ हो गया आप उस जादू गर की दाथ देने लगे कि उसने कैसे सफाई से सारा काम कर दिया अब मैं आपको इस बात का दूसरा एंगल लखना चाहता हूँ मान लीजे जब आप उस ओडिटोरियम से जादू देखके बहार जा रहे हैं तो जादू गर ने आपको वो ट्रिक बता दी जिससे उसने उस कबूतर को फूल में बदलता हुआ आपके सामने सावित कर दिया था उसके बाद कुछ लोग ऐसे होंगे जो उस ओडिटोरियम के बहार निकलेंगे तो वही लोग जो दो मिनिट पहले तालीव जा रहे थे वही लोग दो मिनिट बाद जब उस ओडिटोरियम से उस ट्रिक को जानके उस जादू की ट्रिक को जानके निकलेंगे तो जब दोबारा जादू का गर उन्हें गलती से बाहर मिलेगा तो उससे यही कहेंगे यह कहां पे आ गया इसे इसके जैसी ट्रिक तो हम लोग घर में गली कुछे में हमा चोटा सा बच्चा भी कर लेता है इसमें काउंसी बड़ी बात है जो उसने करके दिखाया 500 का टिकेट भी ले लिया तो मैं जादू कोई नहीं कर रहा हूं लेकिन अपनी बात बताने से पहले इस विशय की महत्ता को समझ लेना जरूरी है तो हम आपको बताएंगे ऐसा नुसका जो आपके इस एड़ी के दर्द को इस कैलकेनियल इस पर को खतम कर देगा और आपके जो ये मन में मिसकंसेप्शन है कोता है बड़ी हुई एड़ी की हड़ी बड़े हुई पैर के तलवे की हड़ी उस मिस कंसेशन को खतम कर देगा और आप जो ये 4-5-6 अजार रुपए की चपल को तलासते हैं बजार में इसको आप तलासना बंद कर देंगे वैसे मुलाइम चपल पहनना बुरी बात नहीं है अच्छी कंपनी की चपल पहनना बुरी बात नहीं है जो आप पैर से इतना काम ले रहें तो आपको चपल अच्छी पहननी चाहिए लेकिन फिर भी आप चपल जरूर अच्छी पहनी है लेकिन आपको एड़ी में तकलीफ नहीं हो तो हम आपको बताते हैं जादुए नुसका जो एक रुपए लागत का भी नहीं है और वहाँ आपकी पैर की जो तलवे की हड़ी है उस बड़ी हड़ी को खतम करके आपको ठीक कर देगा आपको कोई बहुत बड़ा काम नहीं करना है आपको किसी पान वाले की दुकान पे चले जाना है या किसी परचून की दुकान पर चले जाना है जो मसाला बेचता हो मसाला मतलब पान मसाला ऐसे व्यक्ति के पास ऐसे होकर के पास पान की दुकान या मसाला जो परचून वाले लोग है इनके पास आपको पांच रुपए का डिविया में चूना मिल जाएगा जो यहाँ पान में लगाते हैं उनके लोटे में भी रखा रहता है चाहे आप उससे ले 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 चाहे पांच रुपए की छोटी सी डीबी आती ही वो ले ले और उसमें से हमारे जिन भी भाई बहनों के साथियों के दर्ध है एडी में वहाँ उसमें से चने के बराबर चने भी क्या गेहूं के दाने के बराबर गेहूं के दाने के बराबर चूना ले ले वही चूना जो पान वाले क्या मिलता है वही चूना जो पान वाला पान पे लगा के दिखता है वहाँ आप गेहूं के बराबर चुना ले ले उस चुने को आप गुन्मुने पानी में डालके या दूर में डालके मिला के उस चुने को रोज सुबा आप पी ले पंदरा दिन के अंदर आपको जो पैर के तलवे में दर्द हो रहा है पैर जमीन पे रखते ही जान निकल जाती जब आप पलंग से उड़ते हैं तो पैर जमीन पे रखते ही आपकी जान निकल जाती है उस इस्तिती से आपको निजात मिलने लगेगी और महीने भर के अंदर आप इस समस्या से निकल जाएंगे ऐसी पूरी संभावना है आप एक बार इसको करके देखिए मैं फिर रिपीट कर देता हूँ आप चूना का रेंजमेंट कर लिजे वही चूना जो पान में लगता है वही चूना जो पान वाले आपको मसाले के साथ मिला के बहुत लोग खाते हैं वो चूना आप गेहूं के दाने के बराबर एक गुनगुने पानी बड़े गलास गुनगुने पानी में डालके या दूद में डालके बड़े गलास रोज सुभा आप पी ले आप देखेंगे कि आपका यहाँ जो एड़ी का दर्द है जो आपके पैर के तलवे का दर्द है वहाँ पुरी तरह खतम हो गया और आप इस समस्या से निकल गए आप इस नुस्खे को करिएगा और जो यह कमेंट पोर्शन यूटूब का बना है इसमें आप इसका negativity या positivity जो भी आपके सामने आए अगर आपकी एड़ी में दर्द है तो जो negativity या positivity आपके सामने आए वहाँ आप लिखिएगा ताकि अन्य लोगों को भी उसके बारे में पता लगे और हमें भी पता लगेENT कि हम जो बात इतीी देर आपको वक्त ले रहे हैं उस बात का प्रभाव किता है वहाँ बात प्रभाव साली है की नहीं हम तो अपने klassешь को प्रभाव साली होते देखते हैं और हम चाहते हैं आप भी इससे लाब ले तो इसमें उसके को करें और हमें बताएं अगर आपके मन में कोई query हो तो आप notification panel में अपनी query भी लिख सकते हैं यह हमारा WhatsApp नमबर जो नीचे दिया हुआ है उस नमबर पे आप WhatsApp कर सकते हैं अपनी समस्या हमें खुशी होगी आपके इस समस्या को उस question को निदान करने में अगर साथ ही हूँ आपको यहाँ वीडियो जो कि मैं समझता हूँ आपके पैर के तलवे का दर्द जो कि आप सुबह उड़ते हैं और पैर जमीन पे रखते हैं जान निकल जाती वो जो पैर के तलवे का दर्द है जिसको कैलकेनय लिस्क पर भी कहते हैं उसको ठीक करने में आराम मिलना आपको इस वीडियो से मحسوس होता हो तो इस वीडियो को like करिएगा इस वीडियो को share करिएगा आपने channel को subscribe किया होगा आपने अने साथियों को subscribe परने को प्रेजित कीजियेगा और bell notification बटन को दबा कर ग्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो आप यूँ ही प्राप्ट करते रहेगा आपका साथ ही ओती देर हमारे साथ रहने के लिए और साथ देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत साथ दुमार अरश बहुत-बहँति, बहुत-बहुत इव और साथ fifteen Vive आपका साथ लिए ुमार प्रिजब कर दिएर्फूपटरी पासर दिएर्फूचरी कर दो आगा जगए सिर्फूपटरी जगए सिर्फूपटरी कि अवे झालो है कर दो कर दो